शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पताल में प्राइवेट पैथोलॉजी के दलालों की सक्रियता बढ़ गई है। दलालों सहित अन्य बाहरी लोगों पर नजर रखने के लिए महाराष्ट्र सुरक्षा बल के जवान तैनात किए गए हैं, लेकिन कुछ जवान वार्डों के सामने तैनात रहते हैं, 24 घंटे गश्त भी नहीं होती। इस संबंध में पिछले दिनों एक सुरक्षा रक्षक द्वारा वार्ड क्रमांक 30 के सामने मरीज के परिजन के साथ अभद्र व्यवहार करने के संबंध में अधिष्ठाता से शिकायत की गई थी। इस शिकायत के बाद मेडिकल प्रशासन हरकत में आया। पिछले आठ दिनों के भीतर प्राइवेट पैथोलॉजी के करीब 10 दलालों को पकड़ा गया। सोमवार को भी दो दलालों को पकड़ा गया।
मेडिकल में मेडिसिन कैजुअल्टी में सोमवार दोपहर करीब डेढ़ बजे निजी लैब के दो दलाल पहुंचे। यह कैजुअल्टी में मरीज के ब्लड सैंपल लेने जा रहे थे कि तभी जवानों ने इन्हें देखा और पकड़ने लगे। दलालों ने भागने की कोशिश की, लेकिन जवानों ने उन्हें दबोच लिया। इनके साथ पिछले आठ दिनों में मेडिकल में अलग अलग जगह से दस दलालों को पकड़ा गया। पिछले कुछ दिनों से अधिष्ठाता डॉक्टर सुधीर गुप्ता और वैद्यकीय अधीक्षक डॉक्टर अविनाश गावंडे ने दलालों को पकड़ने के लिए लगातार निगरानी के निर्देश दिए थे, लेकिन कुछ सुरक्षा रक्षक दलालों पर नजर रखने की बजाय मरीजों को उनके परिजनों को फटकार लगाने में व्यस्त रहते थे। इस संबंध में की गई शिकायत के बाद महाराष्ट्र सुरक्षा रक्षक दल के जवान सक्रिय हुए हैं।